Welcome to my YouTube channel. आज हम बात करेंगे डाइकन के highest I S E E R ratio वाला एयर कंडीशनर, जिसकी I S E R ratio 5.80 है। ये देखिए, ये डाइकन का one ton five star inverter air conditioner है। ये देखिए, जिसकी कूलिंग कैपेसिटी है 3620 वाट। अगर आप इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन की बात करें, यह है 483 यूनिट्स पर ईयर, जो कि बहुत ही कम है एक एयर कंडीशनर के। अगर आप देखोगे, एक एयर कंडीशनर इतने कम यूनिट्स पे चल रहा है। ये देखिए, ये डाइकन का highest I S E R ratio वाला एयर कंडीशनर है। इसके अगर आपने अगर फीचर्स अगर आपने सारे फीचर्स सुन लिए तो आप भी हैरान हो जाओगे कि इतने सारे फीचर्स, वो भी एक एयर कंडीशनर में। ये देखिए, सबसे पहला इसका मेन फीचर है आई सेंसर, जिसे डाइकन कहता है आई सेंसर। ये हमारे ह्यूमन बॉडी को सेंस करके अपनी एक कूलिंग कैपेसिटी बढ़ा और कम कर सकता है, ज़्यादा और कम कर सकता है। और इसमें आपको डिस्प्ले भी मिलती है, ये देखिए, जो कि ये भी बताएगा कि आपके इसमें सेल्फ डायग्नोस सिस्टम है। अगर आपके एयर कंडीशनर में कोई भी दिक्कत आती है तो ये एरर कोड आपको खुद बता देगा कि आपके एयर कंडीशनर में क्या दिक्कत है। ये आपको रूम टेम्परेचर भी बताएगा, जो उनसे आपने सेट किया है अपने रिमोट पे वो भी बताएगा। आपका एसी ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट कितने परसेंट पे चल रहा है वो भी आपको ये एयर कंडीशनर बताएगा। और इसमें आपको एयर प्योरीफायर भी मिल जाता है, ये देखिए, जिसे डाइकन स्टीमर डिस्चार्ज टेक्नोलॉजी कहती है। जिससे हम अगर देखें तो डाइकन कहती है कि ये कोरोना वायरस को इनएक्टिवेट कर देता है। ये देखिए, ये देखिए, within one hour 93.65% success ratio है, जिसमें आप इनएक्टिवेट कर देगा कोरोना वायरस को। Within three hour 99.97% means 0.03% survival rate है कोरोना वायरस का। कोई भी वायरस लगा लीजिए, जो उनसा स्टीमर डिस्चार्ज टेक्नोलॉजी है ये वेव्स छोड़ता है। अगर इसके नज़दीक कोई भी चीज़ आएगी वो अपने आप डीएक्टिवेट हो जाएगी या इनएक्टिवेट हो जाएगी। इस पे पूरे ही सब कुछ आर एन डी हुआ हुआ है, कोई ये झूठ नहीं बोल रहे। अगर आप ये बार कोड लगा हुआ है, इसे बार कोड से आप स्कैन करके देख सकते हो। ये देखिए, आपको ये बड़ा वाला बार कोड दिखा देता हूँ। यहाँ पर स्क्रीनशॉट करके आप इसे कर सकते हो। ये देखिए, चलो आगे हम अपने एसी पे बात करते हैं। ये देखिए, अगर हम इसके मेन फीचर्स की बात करें और जो इसमें सबसे बढ़िया फीचर है कि ये 130 वोल्ट से लेके 280 वोल्ट तक स्टेबलाइज़र फ्री ऑपरेशन से वर्क करता है। अगर आपके फ्लक्चुएशन ज़्यादा है तो आपको स्टेबलाइज़र लगाना पड़ेगा, जिसमें high cut and low cut होना ज़रूरी है। उसके बाद इसमें आपको डबल फ्लैप मिलता है, अगर हम बॉडी की बात करें, जिससे आपके एयर कंडीशनर का नॉइस लेवल बहुत ही कम हो जाता है। ये मैट फिनिश है, ये डाइकन की तरफ से बहुत ही बढ़िया दिखने वाला एयर कंडीशनर है। मैं आपको कहूँगा सबसे बेस्ट लुकिंग एयर कंडीशनर है डाइकन की तरफ से ये। ये इसकी लुक हमेशा ही फ्रेश रहती है। ये डिज़ाइन कम से कम तीन या चार साल पहले आया था, पर आज भी इसकी डिज़ाइन देखेंगे तो आपको फ्रेश लुक लगेगी प्रॉपर। ये देखिए, साइड से देख लीजिए, बहुत ही बेहतरीन। ये देखिए, ये आर थर्टी टू गैस में आता है, हंड्रेड परसेंट कॉपर कॉइल्स हैं, कोंडा एयर फ्लो मिलेगा आपको, P M two point five, P M one point zero, econo mode, power chill operation, good sleep timer और ही अनेक फीचर मिलेंगे आपको। इसके मैं आपको और भी स्पेसिफिकेशन दिखाता हूँ इसके कैटलॉग में। ये देखिए इसका catalogue, model name J T K J one ten thirty five. ये देखिए मैक्सिमम एम्पेयर सिर्फ थ्री पॉइंट एट। अगर हम इसके ये देखिए expandable cooling capacity up to four thousand watt, working जो करेगा वो थ्री पॉइंट सिक्स टू करेगा, half cooling capacity one point eighty one and minimum जाएगा वन पॉइंट वन सेवन वोट पे। अगर हम इसके बी टी और की बात करें वो बहुत ही बेहतरीन है, thirteen thousand six hundred B T U maximum जाएगा और मिनिमम बी टी है फोर थाउजेंड। बहुत ही बेहतरीन बी टी वाली मशीन है ये। अगर आप इसकी वाटेज की बात करेंगे मिनिमम 220 वोट पे आ जाती है ये मशीन। अगर ये जाएगी अपनी three point six two hundred watt means तीन हज़ार सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी वोट्स पे जाएगी तो सिर्फ ये एट हंड्रेड ट्वेंटी टू वोट पे चलेगी मशीन। अगर ये अपने one point means half cooling capacity पे आती है तो ये सिर्फ टू हंड्रेड एट्टी वन वोट्स लेगी। एनुअल पावर कंजप्शन किलोवाट ये देखिए four hundred eighty three. I S C R ratio बहुत ही बढ़िया है इसकी 5.80। अगर आप इसकी स्टार रेटिंग देखेंगे तो ये सेवन स्टार के बराबर बन जाता है एयर कंडीशनर, बहुत ही बेहतरीन।
जिसे मैंने कहा था eye sensor intelligent eye patent ये पेटेंट है डाइकन का steamer discharge technology indoor quiet operation. अगर आपको फिर भी लगता है, वैसे भी डाइकन के बहुत ही साइलेंट होते हैं एयर कंडीशनर। ये देखिए नॉइस लेवल कितना कम है इसका मिनिमम 26 dB, 29 dB, 32 ये है फ़ैन स्पीड जैसे जैसे बढ़ाओगे इसके डीबी बढ़ते जाएंगे। 26 dB भी एक एयर कंडीशनर के लिए बहुत ही बढ़िया है। ये नॉइस लेस ही होगा एक हिसाब से, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपका एयर कंडीशनर वर्किंग है कि नहीं। अगर आप इसे इंडोर क्वाइट ऑपरेशन पे जाएंगे ये 26 dB पे आ जाएगा। बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन किया हुआ डाइकन एयर कंडीशनर। आप किसी भी एयर कंडीशनर के साथ कंपैरिजन कर लीजिए, इसकी जो सी कूलिंग कैपेसिटी है, मिनिमम वोल्टेज है, बहुत ही बढ़िया है। अगर आप इसका करंट देखेंगे एम्पेयर में सिर्फ 3.8, बहुत ही बेहतरीन एयर कंडीशनर है। अगर हम इसके फीचर्स की बात करें, ये देखिए ये JTKZ इसमें आपको स्विंग कंप्रेसर मिलेगा, ये देखिए डीसी फैन मोटर भी मिलेगी, कोंडा एयर फ्लो भी मिलेगा, पैम कंट्रोल भी मिलेगा जिसमें स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन कहते हैं, power air flow dual flaps भी मिलेंगे, वाइड एंगल रोल भी मिलेंगे, vertical up down and left right swing भी मिलेगा, थ्री डी एयर फ्लो मिलेगा, इंडोर क्वाइट ऑपरेशन मिलेगा। उसके बाद आपको आउटडोर क्वाइट ऑपरेशन भी मिलेगा, इंटेलिजेंट आई मिलेगी, ऑटो फैन स्पीड का इकोनो मोड भी मिलेगा, न्यू ड्राई मोड फंक्शन भी मिलेगा, ड्राई ड्राई मोड पे भी आप यूज़ कर सकते हैं, पावर चिल भी मिलेगा, indoor unit on and off switch भी मिलेगा। अगर आपने सिर्फ फ़ैन चलाना उसका भी आपको मिलेगा, patent discharge steamer air purifier भी मिलेगा आपको, स्मेल प्रूफ ऑपरेशन भी मिलेगी। ये सारे ये ऑप्शन में मिलेंगे आपको। टाइटेनियम एयर फिल्टर भी मिल जाएगा, ए जी ऑयल फिल्टर भी मिल जाएगा, पी एम टू पॉइंट फाइव भी मिल जाएगा, पी एम ज़ीरो पॉइंट वन तो हाई है इसमें। उसके बाद हम बात करें वॉशेबल पैनल है, पावर डिस्प्ले इंडोर यूनिट भी है, उसमें आपको टेम्परेचर भी बताएगी, रूम टेम्परेचर भी बताएगी, R C R and C with black light भी मिलेगी आपको, जैसे रिमोट में आपको बैक लाइट मिलेगी। ये ल्यूमिन जैसे ग्रीन ग्रीन हो जाएंगे रात को आपके बटन। आपको रिमोट की बैक लाइट ऑफ करने का भी फंक्शन मिलेगा, रिमोट में चैट लॉक भी मिलेगा, ट्वेंटी फोर आवर्स का ऑन एंड ऑफ टाइमर भी मिलेगा आपको। ये देखिए गुड स्लीप टाइमर भी बताया था आपको, ऑटो रीस्टार्ट भी मिलेगा, आफ्टर पावर फेलियर अपने आप उसी फंक्शन पे स्टार्ट हो जाएगा। स्टेबलाइजर फ्री इनसाइड का ऑप्शन भी है इसमें आपको।
न्यू स्टेबलाइजर मोड मिल जाएगा आपको। एंटी क्रोजन नहीं है ये, सेल्फ डायग्नोज है, एंटी क्रोजन भी है। आउटडोर जो सा हीट एक्सचेंजर है वो एंटी क्रोजन सीरीज़ में आता है। इंस्टॉलेशन किट भी मिलेगी, थ्री मीटर पाइप मिलेगी। ये देखिए, बहुत ही बेहतरीन, इतने फीचर्स हैं। ये देखिए कितने फीचर हैं इस एयर कंडीशनर में, कितने ज़्यादा। ये देखिए डाइकन के सारे हमारे पास सारे मॉडल अवेलेबल हैं। एफ टी क्यू ये आता है 1.8 टन में, एफ टी एल मिलेगा आपको one ton, 1.5 ton, 1.8 ton. F T K L starting range है इन्वर्टर एयर कंडीशनर की थ्री स्टार में। एफ टी के टी मिलेगा हाई, ये 54 डिग्री तक का, और कूलिंग कैपेसिटी बहुत ही बढ़िया है इस एयर कंडीशनर की। F T S T dual comfort hot and cold मिल जाएगा। एफ टी के पी भी मिल जाएगा आपको। एफ टी के एम मिल जाएगा फाइव स्टार में base model. F T K G मिल जाएगा medium model. G T K J top model भी मिल जाएगा। एफ टी के आर भी मिल जाएगा। एफ टी के जेड भी मिल जाएगा। एफ टी के एफ भी मिल जाएगा। हमारे पास आपको सारे मॉडल अवेलेबल हैं। ये देखिए F T K F, F T K G, F T K M भी मिल जाएगा, जी टी के एम भी मिल जाएगा। बहुत ही बेहतरीन एयर कंडीशनर है डाइकन के। ये देखिए वो 1.5 टन में थे, वन टन में देख लीजिए। F T K G, F T K M, F T K T high temperature air conditioner. अगर वीडियो बढ़िया लगी तो please subscribe my channel, like कीजिए। कोई भी जानकारी के लिए कमेंट सेक्शन खुला है आपके लिए, कमेंट कर कर पूछ सकते हैं।